Hi, this is Ritu Rattewal and you are with Unacademy Studios Placebo. इस चैनल पर हम आपको लाइव वीडियोस देते हैं Physics, Chemistry और Biology के लिए, ताकि आपकी NEET की तैयारी को बहुत अच्छा बूस्ट मिल सके। आज हम एनिमल किंगडम ख़त्म करने वाले हैं। जितने बच्चों ने अभी तक एनिमल किंगडम की क्लासेस देखी हैं, मैं आ, बहुत श्योर हूँ इस चीज़ को लेके कि उन्हें एनिमल किंगडम बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और बहुत तगड़ा ग्रिप बना है उनका उसके ऊपर। अगर अभी भी आपको लगता है कि कोई और चीज़ नेसेसरी है कि ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ जाए, तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। लास्ट क्लास में आज बर्ड्स और मैमल्स के बारे में बात करेंगे। चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं। आप हमारे चैनल से टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम की ऐप जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे, ऐप डाउनलोड करनी I hope सभी को आती है, है ना। ऐप डाउनलोड करके जैसे ही आप ये लिंक डालेंगे ना NEET Placebo, वैसे आप हमसे कनेक्टेड हो जाएंगे। यहाँ पे फ़ायदा ये है कि आपको सभी नोटिफिकेशंस यहाँ पे प्रॉपरली आ जाती हैं, प्लस आपके टीचर्स आपसे बात करते रहते हैं, then test डालते रहते हैं, सो you आप टच में रहते हैं कि चल क्या रहा है। ओके, अनअकैडमी प्लस के बारे में वैसे तो यहाँ पे ज़्यादातर बच्चों को पता है, हम लोग बात करते ही रहते हैं, बट जो बच्चे नए हैं उनके लिए बता देती हूँ, और जो बच्चे अभी तक दुविधा में हैं कि क्या करना चाहिए उनके लिए भी। NEET का मौसम शुरू हो गया है, समय कम रह गया है, पाँच महीने रह गए हैं। अब बच्चे दो तीन स्टेजेस में हैं। कुछ जो बहुत ही, जो हार्डली दो तीन परसेंट बच्चे हैं वो इस स्टेज में है कि सब कुछ हो गया है मैम, अब रिवीजन चाहिए। जो मैक्सिमम बच्चे जिस स्टेट में हैं वो ये है कि मैम थोड़ा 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 पढ़ा है लेकिन कुछ भी अच्छे से नहीं पढ़ा, कम से कम दो तीन बार बढ़िया रिवीजन चाहिए तब कुछ हो पाएगा Biology में। और कुछ बच्चे हैं जिन्होंने शुरू ही नहीं किया है। देखो बेटा, अगर तुम्हें थोड़ा सा भी आता है, तुम्हें थोड़ा सा भी आइडिया है, तो तुम अभी भी तैयारी कर सकते हो। तैयारी करने के लिए प्लेटफॉर्म है अनअकैडमी प्लस। यहाँ पे इंडिया के 40 टीचर्स अपना कोर्स कराते हैं, Physics, Chemistry और Biology का पूरा कोर्स वहाँ पे पढ़ाते हैं। क्योंकि मैं भी उन्हीं टीचर्स में से एक हूँ, तो मतलब मैं भी अपना पूरा कोर्स वहाँ पे पढ़ाती हूँ। मेरे कोर्सेज वहाँ पे अलग अलग चलते रहते हैं। इस वक्त मेरे दो कोर्सेज वहाँ पे चल रहे हैं। एक तो मेरा क्रैश कोर्स चल रहा है, जो मैंने आप लोगों को कहा था कि चार महीने में हम पूरा सिलेबस करेंगे, वो क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुका है ऑलरेडी। मैं उसमें एक चैप्टर ख़त्म करके दूसरा शुरू कर चुकी हूँ। तेज़ी से दो दो तीन तीन दिन में एक चैप्टर होगा। आप लोगों को फ़ायदा ये होगा क्रैश कोर्स ज्वाइन करने का कि एक तो मैं तुम्हें पहले ही एक बार चैप्टर पढ़ के आने के लिए बोलूँगी और वो मुझे पता चल जाएगा कि तुम लोग पढ़ रहे हो या नहीं, क्योंकि मैं तुमसे क्वेश्चन पूछूंगी, आंसर नहीं आएगा तो I will exactly know that you have studied और नॉट. तो एक बार तो तुमको वो पढ़ना पड़ेगा। Then मैं तुम्हें क्लास में ही टाइम देती हूँ, जैसे मैंने जो कुछ पढ़ा दिया, then I give you time to study from N C E R T.
सो एक बार वहाँ रीडिंग हो गई तो दो तीन बार तो मेरे साथ ही तुम्हारी रीडिंग हो जाएगी Biology की। साथ में एक मेरा प्लांट फिजियोलॉजी का कोर्स चल रहा है, वो अलग से इसलिए चला रखा है क्योंकि प्लांट फिजियोलॉजी बच्चों को बहुत मुश्किल लगती है। सो उसको थोड़ा स्लो चलाते हैं हम, आराम आराम से पढ़ते हैं उसमें ताकि वो दिमाग में घुसता जाए। एक और मेरा नया कोर्स लॉन्च होने वाला है, वो थोड़ा सा सीक्रेट है, अभी करने दो लॉन्च एक बार, फिर बताती हूँ क्या कोर्स है, ठीक है। इसी प्रकार से आपको यहाँ पे Chemistry के क्रैश कोर्सेज चलते हुए मिल जाएंगे, Physics के क्रैश कोर्सेज चलते हुए मिल जाएंगे, रिवीजन कोर्सेज आपको चलते हुए मिल जाएंगे, कोर्स के कोर्सेज चलते हुए मिल जाएंगे। किसी भी आप स्टेज पे हैं तो उससे आपको आगे बढ़ाने के लिए यहाँ पे कोर्सेज मिल जाएंगे। चाहे आपको कुछ आता है तो भी, आपको सब कुछ आता है तो भी, और आपको कुछ नहीं आता तो भी, ठीक है। ये सब कुछ, सभी सब्जेक्ट की क्लासेस, सभी सब्जेक्ट्स के डाउट सेशन, then छोटे छोटे क्विजेस जो होते रहते हैं आपको क्वेश्चन से वाकिफ़ कराने के लिए, ये सब कुछ आपको एक सब्सक्रिप्शन लेने पे अवेलेबल किया जाता है। ये एक सब्सक्रिप्शन सभी सब्जेक्ट के लिए काफ़ी है। ऐसा नहीं है कि तुम्हें Physics में अलग, Chemistry में अलग, ऐसा नहीं लेना है। सब सब्जेक्ट्स के लिए तुमको एक ही सब्सक्रिप्शन चाहिए और वो सब्सक्रिप्शन बहुत ही तुम रीजनेबल अफोर्डेबल प्राइसेस पे है, तुम ईजिली अफोर्ड कर सकते हो। करना क्या है, लेना कैसे है, मैं तुम्हें आइडिया दे देती हूँ एक बार। देखिए, आपको फिर से प्ले स्टोर पे जाना है, आपको ये ऐप डाउनलोड करनी है, ये लिखना Unacademy Learning App वहाँ पे लिख देना और डाउनलोड का, इंस्टॉल का बटन दबा देना, ठीक है। तो डाउनलोड हो जाएगा, यहाँ पे इंस्टॉल आ जाएगा, इंस्टॉल दबा देना। अभी जब इसको ओपन करोगे इंस्टॉल होने के बाद तो फ्रंट पेज आएगा, यहाँ पे नीचे जाना, प्लस, प्लस पे क्लिक मारना। प्लस के बाद फिर से बड़े सारे ऑप्शंस आएंगे, क्योंकि प्लस में तुम्हें किस कैटेगरी में जाना है, तो तुम्हें NEET एंड AIIMS की कैटेगरी सिलेक्ट करनी है, ठीक है। NEET AIIMS कैटेगरी पे क्लिक कर देना, फिर जाना गेट सब्सक्रिप्शन पे। अब ये पूछेगा तुमसे कितने समय का सब्सक्रिप्शन चाहिए। देखो अब ये तुम कौन हो उस पर डिपेंड करता है। अगर तुम्हें अभी 2020 में पेपर देना है तो तुम ये छः महीने वाला सब्सक्रिप्शन लोगे, ठीक है। अगर तुम अभी प्लस वन में हो और प्लस टू में जाने वाले हो तो तुम्हारे पास अभी एक साल है पूरा पढ़ने के लिए, तो तुम ये वन ईयर वाला सब्सक्रिप्शन लोगे। अभी तुम यदि दसवीं के बच्चे हो, अभी ग्यारहवीं में तुमको मेडिकल लेना है, if you want to take medical in plus one then you take a two year subscription. Okay, for six months the fees is twenty four thousand rupees. एक साल के बच्चे के लिए फीस है थर्टी थाउजेंड रुपीज़ और दो साल के बच्चे के लिए फीस है forty eight thousand rupees. So अगर पर मंथ के हिसाब से देखें तो सबसे सस्ता यही है, दो साल वाला है, लेकिन तुम्हारी रिक्वायरमेंट पे ऑफकोर्स डिपेंड करता है। ओके, अभी देखो वैसे तो ये फीस नॉर्मल है, पर उसको और थोड़ा सा कम करने का तरीका है। There is a code which you put, जैसे ही आप डालते हो आपको दस परसेंट ऑफ मिलता है फीस में। देखिए आप कोई भी क्लिक कर लो, मान मान लो आपने वन ईयर वाला क्लिक किया, अभी देखो यहाँ पे थर्टी थाउजेंड दिखा रहा है। अब इसके ऊपर ब्लैंक स्पेस होगा यहाँ पे, उसके आगे अप्लाई लिखा होगा, यहाँ ये कोड डाल देना। कोड क्या है? ऋतु लाइव। ऋतु मेरा नाम है और लाइव वहाँ पे क्लासेस हैं, तो ऋतु लाइव जैसे ही आप कोड डालोगे, आप अप्लाई बटन दबाओगे, देखो दस परसेंट आपको ऑफ नजर आने लगेगा, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड हो गया। तो अभी आपको छः महीने वाली फीस twenty one thousand six hundred की पड़ जाएगी, ठीक है। और ये एक साल वाली तो आपने देख ही ली ट्वेंटी सेवन थाउजेंड की, और दो साल वाली forty three thousand two hundred की पड़ेगी। सो कोड डाल देना, इससे क्या होगा कि आपको मेरे नोट्स भी मिल जाएंगे, आपको मेरे क्रैश कोर्स में आने का, आपको सीट मिल जाएगी मेरे क्रैश कोर्स में आने की, और आपको सभी के कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे। ऐसा नहीं कि सिर्फ मेरे कोर्सेज अवेलेबल हैं, all the courses will be available to you with this code. Okay, चलिए टॉपिक आज का आसान सा है, छोटा सा टॉपिक है। एक एक डायग्राम बना बना के हम लोग सीखेंगे। तुम लोगों को, तुम लोगों ने देखा होगा हर एनिमल किंगडम की चीज़ हम सिर्फ एक डायग्राम से सीख जाते हैं, है ना। यहाँ पहुंच गए हम, देखो वर्टिब्रेटा में, यहाँ ग्नैथोस्टोमेटा के अंदर टेट्रापोडा में पहुंच गए हैं। तुम एम्फीबिया पढ़ चुके हो, रेप्टिलिया पढ़ चुके हो, आज बर्ड्स पढ़ना है। एव्स का मतलब बर्ड्स है और मैमल्स पढ़ना है। देखो रेप्टाइल्स से ही बर्ड्स डेवलप हुए हैं। सुनने में बहुत अजीब सा लगता है, मतलब रेप्टाइल्स कितने हद के बदसूरत होते हैं ना, स्नेक्स, क्रोकोडाइल्स, टॉर्टोइस, लिजर्ड, है ना, and birds are so beautiful. So T H Huxley एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने कहा था कि birds are the glorified reptiles. Reptiles को सुंदर बना दो तो बर्ड्स बन जाते हैं। सो बर्ड्स रेप्टाइल्स से डेवलप हुए और मैमल्स भी। ऐसा नहीं है कि बर्ड्स से हम डेवलप हुए, नो, मैमल्स और रेप्टाइल बर्ड्स दोनों के दोनों रेप्टाइल्स से डेवलप हुए। तो पहले बर्ड्स पढ़ लेते हैं। अब बर्ड के लिए एक सुंदर सा बर्ड बना लेते हैं, तब उससे हम समझेंगे तो ज़्यादा आसानी से समझ में आएगा सब कुछ। देखो, okay, this is my pretty bird. ये टेल है बर्ड की, ये इसका पंख है उड़ने वाला, और ये इसकी लेग्स हैं। अब इतना तो हम जानते ही हैं, है ना, ये तो किसी भी बर्ड के लिए कॉमन चीज़ है, ठीक है। अब हमारे काम की जो चीज़ें हैं वो हम देख लेंगे। देखो सबसे स्ट्राइकिंग फीचर जो तुमको इसका नज़र आता है पहला पहला, वो ये है कि इसके पास बीक है। वैसे बीक से ज़्यादा भी विंग्स आते हैं, चलो लेकिन पीछे चलेंगे। It has a beak. इसके जो जॉज हैं वो मॉडिफाई हो चुके हैं बीक में, है ना। और बीक जो है मॉडिफाइड जॉ तो है, लेकिन जॉ के अंदर टीथ नहीं है। किसी भी बर्ड को ऐसे दांत बीक खोल के देखना, तुम्हें दांत नहीं नजर आएंगे, ठीक है। सो लिख दूं जॉज मॉडिफाइड इनटू बीक, बुरा तो नहीं मानोगे, jaws modified into beak. और टूथलेस बीक लिख देती हूँ क्योंकि दांत तो है नहीं ना। तो ये खाना कैसे चबाते हैं? एक तो इनके पास बीक बहुत हार्ड होती है, उससे सीड्स वगैरह खाते हैं तो उससे चबा लेते हैं। देन इनके पास डाइजेस्टिव सिस्टम में एक अलग से चेम्बर आ जाता है जिसको कहते हैं गिजार्ड। गिजार्ड क्रशिंग के लिए होता है, फूड के लिए। जैसे हमने कॉकरोच में भी पढ़ा है ना, कॉकरोच में, बर्ड्स में एक अलग से चेम्बर होता है called gizzard, and it helps in crushing of food. जैसे यहाँ से खा, ये मान लो इसका डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ से ऐसे गया ना, तो पहले आता है क्रॉप, क्रॉप होता है स्टोरेज के लिए, और फिर उसके नीचे होता है गिजार्ड, डाइजेस्ट उसके लिए, मैस्टिकेशन ऑफ फूड के लिए। लिख दो, this is crop, this is gizzard. Of course आगे भी ये पूरा it will be like this, and then यहाँ पे ओपन हो जाएगा।
Gizzard for mastication of food. तो खाना चबाने के लिए बीक से ज़्यादा गिजार्ड काम करेगा। तुम्हें एक इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ, एक इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ। तुमने मुर्गियाँ देखी हैं कभी? देखी तो होंगी। तो मुर्गियों का जब तुम खाना खाते हुए देखोगे ना, तुम देखोगे कि जब वो सीड्स पिक कर रही होती है ना, pick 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 seed pick कर रही होती हैं, तो साथ में पत्थर भी पिक कर लेती हैं, वो पत्थर खाती हैं। तो हम सोचते हैं यार पत्थर का क्या करेगी, एक्चुअली वो क्या करती हैं, वो गिजार्ड में पत्थर को स्टोर कर लेती हैं और फिर यहाँ पे जब खाना आता है ना तो उन पत्थरों के बीच में गिजार्ड की ऐसे कॉन्ट्रैक्शन से पत्थरों के बीच में खाना पीसती हैं, ठीक है। सो इस तरीके से मैस्टिकेशन करती है। जैसे कॉकरोच में याद करो, उसके पास तो काइटिनस टीथ होते हैं, है ना, काइटिन की बनी हुई प्लेट्स होती हैं जो क्रशिंग में काम आती हैं। बर्ड्स के पास नहीं है, बर्ड्स क्या करेंगे, तो खुद ही अपने पत्थर पुत्थर खा के काम चला लेते हैं। ओके, नाउ यू सी, इसकी फोर लिम्ब, इसका फोर लिम्ब ऐसा नहीं है कि जैसे हमारी बाजू होती है वैसे इनका फोर लिम्ब है, नो, इसका फोर लिम्ब मॉडिफाई हो चुका है विंग में। लिख दूं, fore limb modified into wing, तुम लोगों को दिख ही रहा है, fore limbs modified into beak, sorry अरे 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 विंग्स, ठीक है। अब हाइंड लिम्स तुमको दिख रही हैं, इनकी हाइंड लिम्स पे ना एक स्पेशल बात होती है, इनकी हाइंड लिम्स पे स्केल होते हैं बेटा। यू अंडरस्टैंड स्केल क्या होते हैं? जैसे रेप्टाइल्स के पास स्केल्स होते हैं, तो कहीं ना कहीं ये स्केल्स हमको ये दर्शाते हैं कि रेप्टिलियन एंसेस्ट्री है इनकी, ये रेप्टाइल्स से आए हैं। तो कभी कभी ये क्वेश्चन बन जाता है कि यार रेप्टाइल्स से आए हैं, इसका क्या हमको प्रूफ है। इसको एक तो पहला प्रूफ है स्केल्स, यहाँ पे किसी और कलर से लिख लेते हैं। एक तो ना मुझे एक दिन लगता है मेरा माइक ना उखड़ के पता नहीं क्या ही हो जाएगा, क्या पता नहीं क्या है। Okay, I try to do a better job next time putting my mic. So scales on hind legs. अब देखो फ्रंट वाली पे तो स्केल्स हो नहीं सकते, फ्रंट वाली पे तो फेदर है पूरी बॉडी पे, है ना, तो स्केल्स सिर्फ हाइंड लेग्स पे ही हो सकते हैं। हाइंड लेग्स रेप्टिलियन एंसेस्ट्री को शो कर रहे हैं। तुम्हें शायद पता नहीं है, आधा बर्ड जो है वो हम खत्म कर चुके हैं, आधा एव्स खत्म हो चुका है। एंसेस्ट्री की स्पेलिंग गलत है, मिटाना पड़ेगा, एंसेस्ट्री, ठीक है। अब देखो <clears throat> इनकी ना पूरी स्किन ड्राई होती है। अच्छा, स्किन पे फे-, फेदर्स होते हैं, यहाँ पे फेदर्स होते हैं, ये दीज आर फेदर्स, फेदर्स बॉडी को गर्म रखने के काम आते हैं, ठीक है, प्लस फ्लाइट में उनका पर्पस रहता है। अब देखो इनकी जो पूरी स्किन है वो बिल्कुल ड्राई है, they have a dry skin covered with feathers. उनके पास सिर्फ एक ग्लैंड होता है, अगर एक ही ग्लैंड है तो मतलब वो इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना पड़ेगा। इनकी टेल के नीचे यहाँ बेस ऑफ टेल पे एक ग्लैंड है which is called oil gland, या इसे यूरोपाइजियल ग्लैंड भी कहते हैं, यही लिख देती हूँ, यूरोपाइजियल ग्लैंड। अभी देखो इसका सिग्निफिकेंस है बहुत ज़्यादा। अरे दिख रहा है क्या बच्चों कि कट गया? दिख ही रहा है, है ना, यूरोपाइजियल ग्लैंड दिख ही रहा है। देखो अभी इसका फायदा क्या है, कभी तुमने बर्ड को देखा है? मान लो मैं बर्ड हूँ, ऐसे बर्ड्स हैं, ये अपनी ऐसे मुंडी घुमाते रहते हैं पीछे, ऐसे ऐसे कुछ करते रहते हैं, समथिंग they do, है ना, अजीब सा ऐसे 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 करते रहते हैं। What do they do actually? ये अपनी चोंच को यहाँ लाके इसकी सिक्रीशन स्प्रेड कर रहे होते हैं अपने विंग्स पे, ठीक है, यहाँ पे अपनी पूरी बॉडी पे। Why? Oil gland secrete a oily secretion, नाम से ही पता चल रहा है। But the interesting thing is that that oily secretion protects the wings from moisture. अब भैया पानी आ गया, पता चलो विंग ही खराब हो गया, उड़ना ही, उड़ ही नहीं पाया, लो जी, ऐसा नहीं होता ना। सो, उसको एक ऑयली टेक्सचर देने के लिए ऊपर से ना, ताकि पानी पूनी से या किसी और चीज़ से डैमेज ना हो, ये पूरी बॉडी पे ये ऑयल ग्लैंड की सिक्रीशन को वो करता रहता है, स्प्रेड करता रहता है। Am I clear with this much? आगे चलूँ? कहाँ हो बच्चों? हेलो हाई भी नहीं की तुम लोगों से आज। चलो इसको एक बार वो करेंगे। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल, लास्ट लेक्चर है आज इसका एनिमल किंगडम का। पांचाली चवन, तुम NEET 2020 दे दोगी लेकिन उसका रिजल्ट तुम्हारे लिए वैलिड नहीं होगा। प्लस टू के बच्चे जो होते हैं वो दे सकते हैं, उनके लिए रिजल्ट वैलिड होता है। प्लस जो प्लस टू खत्म कर रहे होते हैं ना वो बच्चे दे सकते हैं, तुम भी दे सकते हो पर उसका रिजल्ट वैलिड नहीं होगा तुम्हारे लिए, ठीक है। आओ एक बार पढ़ लें एनसीईआरटी, चलो देख लेते हैं। The characteristic feature of birds are the presence of feathers. पहली बात तो फेदर्स है उनकी पूरी बॉडी पे। विंग्स और फेदर्स को I hope तुम कंफ्यूज नहीं कर रहे हो। विंग्स वो बड़े वाले होते हैं, फेदर जो बॉडी पे छोटे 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 लगे होते हैं। And most of them can fly except flightless birds. सभी बर्ड्स फ्लाई नहीं कर सकते हैं, please understand that there are some flightless birds, और उनकी बॉडी में कुछ चेंजेस भी होते हैं उसी प्रकार से, ठीक है। फ्लाइटलेस बर्ड्स और फ्लाइटेड बर्ड्स की बॉडी में हल्के हल्के चेंजेस रहते हैं। फ्लाइटलेस बर्ड का एग्जाम्पल क्या है? ऑस्ट्रिच, और भी बहुत सारे हैं, कीवी हो गया। दे पोजेस बीक, अभी देख लिया हमने बीक होती है। The fore limbs are modified into wings, अभी देख लिया हमने। The hind limbs generally have scales, अभी पढ़ के हटे हैं। And are modified for walking, swimming और clasping to the tree branches. Hind limb से क्या करता है, तुमने देखा है बर्ड ऐसे ऐसे करके या तो भागते हैं या तुमने डक्स में देखा है ऐसे ऐसे करके तैरते हैं, या सभी बर्ड्स में देखा है टहनियों को ऐसे पकड़ते हैं, है ना, clasping to the branches. Skin is dry, ये क्वेश्चन बन सकता है, NEET में भी बन सकता है, तुम्हारे स्कूल एग्जाम में भी बन सकता है। Without glands except the oil gland, एक ऑयल ग्लैंड जो यूरोपाइजियल ग्लैंड है, at the base of the tail. Endoskeleton is fully ossified. ये नहीं मैंने तुम्हें बताया अभी, है ना, देखो बताती हूँ, बात करने लगे हैं तो कर ही लेते हैं। देखो बर्ड्स की बोन्स ना बड़ी स्पेशल होती हैं। तुम्हें पता है कि बोन्स तो आना शुरू हो गई थी ऑस्टिकथीस से ही, कॉन्ड्रिक्थीस के पास कार्टिलेजिनस स्केलेटन था, उसके बाद सब बोन्स आ गया, है ना। सो बर्ड की बोन होती तो बोन से बनी हुई है, परंतु उसकी बोन अंदर से खाली होती है। जहाँ पे हमारा बोन मैरो भरा होता है ना, वहां पे इनका बोन मैरो नहीं होता। So their bones are something like this, say this is a bird's bone, can you imagine, अंदर से खाली होती है वो ऐसे। थोड़ा और खाली कर देते हैं, रुको, समथिंग लाइक दिस। और अंदर खाली हवा भरी होती है, ऐसा नहीं है कि इसमें कुछ और चीज़ भरी होगी, हवा भरी हुई है खाली बिल्कुल अंदर से, बांसुरी जैसी, बजा लेना कभी मिले तो, ठीक है, बर्ड की बोन। तो ऐसी बोन्स को न्यूमैटिक बोन्स बोलते हैं बच्चों, लिख दो, these are called hollow bones, H O L L O W, hollow bones, या न्यू, अरे अरे स्पेलिंग का क्या हो गया, न्यूमैटिक बोन्स, ठीक है। इनका फायदा क्या है भैया, बर्ड्स को हवा में उड़ना है तो उनको अपनी बॉडी हल्की चाहिए, तो ये बॉडी को हल्का बनाते हैं। न्यूमैटिक बोन्स, ये आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है। अब देखो जहां तक एयर में उड़ने की मॉडिफिकेशंस है ना, कुछ चीज़ें अपने को पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। देखो डाइजेस्टिव सिस्टम में मुझे ज़्यादा कुछ बताना नहीं है, एक एक करके सिस्टम्स देख लेते हैं, फिर मैं तुम्हें हल्की सी मॉडिफिकेशन बताती हूँ जो उड़ने के लिए चाहिए। डाइजेस्टिव सिस्टम में ज़्यादा मुझे कुछ चाहिए नहीं है, बस एक चीज़ चाहती हूँ मैं, तुम्हें ये पता होना चाहिए कि जो डाइजेस्टिव की सिस्टम की ओपनिंग है वो क्लोएका है। मतलब कि सिर्फ डाइजेस्टिव सिस्टम की ओपनिंग नहीं है ये, ये इसके एक्सक्रीटरी सिस्टम की भी ओपनिंग है, ये इसके रिप्रोडक्टिव सिस्टम की भी ओपनिंग है। सो क्लोएका समझते हो ना तुम, तीनों सिस्टम्स की ओपनिंग है, digestive system, excretory system and urinary system. And you can imagine how birds must be feeling, है ना। हमने पढ़ा था ये क्लोएका, क्लोएका का मतलब होता है गटर। तो एक स्ट्रक्चर जहाँ सब कुछ आ रहा है। तभी तुम्हें एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट बताती हूँ इसी मामले में। बर्ड्स की जो पॉटी होती है, कभी तुमने देखा है, कभी ध्यान से देखा है, ब्राउनिश, ग्रेइश, ग्रीनिश कुछ भी हो सकती है, और उसके ऊपर वाइट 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 होता है। सो फन फैक्ट ये है कि वो सिर्फ पॉटी नहीं है जैसा कि तुम लोगों को लगता है, it is potty plus सूसू। जो वाइटिश पार्ट है that is the excretory product, uric acid excrete करते हैं बर्ड्स, क्योंकि बर्ड्स पानी नहीं वेस्ट करना चाहते, तो हम कहते हैं तो यूरिक एसिड एक्सक्रीट करेंगे, हम एक्सक्रीट करेंगे। So that whitish paste is uric acid, और वो जो नीचे ग्रीनिश और ब्राउनिश होता है that is the undigested waste. So it is actually सूसू plus potty. Now you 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 think about it, okay. And also यहीं पे ही इनका स्पर्म और ओवम आएगा। एंड एक तो मैं फन फैक्ट बताती हूँ, बर्ड्स मेल और फीमेल अलग होते हैं, ऐसा तो नहीं होता हर्माफ्रोडाइट कौवा, फीमेल कौवी और कौवा एक ही बॉडी में, ऐसा तो नहीं होता है ना। It it is separate. And male birds do not have a penis, okay, except for flightless bird. जैसे ऑस्ट्रिच वगैरह के पास पीनिस रहता है, ठीक है, तो ऑस्ट्रिच कहता है मैं उड़ नहीं सकता तो क्या हुआ, भगवान ने मुझे और चीज़ें दी हैं। सो बेचारे उड़ने वाले बर्ड्स को ये नुकसान हो गया कि उनको पीनिस लाइक स्ट्रक्चर नहीं मिला। सो अब बर्ड्स जो उड़ते हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, they don't have a penis. How do they do internal fertilization? External fertilization birds कर नहीं सकते क्योंकि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के लिए आपको पानी चाहिए होता है। अब हर बर्ड जाके पानी में तो फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकता। सो, अब करनी भी पेड़ों पे फर्टिलाइजेशन है, बॉडी के अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन करनी है, और पीनस भी नहीं है, तो क्या करेगा बेचारा bird? They have a very funny way of mating. If you have seen two birds mating, have you? सबने ही कहीं ना कहीं खिड़की के ऊपर ये वो देखा होता है। So birds adjust themselves their cloaca, ये क्लोइकल ओपनिंग है ना यहाँ पे, birds adjust their cloacal opening, ऐसे दोनों क्लोएका अपने साथ ले आते हैं, ऐसे इकट्ठे ले आते हैं, ठीक है। And the male simply squirts the semen inside the female cloaca. Male जो है अपना सीमेन फीमेल क्लोएका में स्क्वर्ट कर देता है, ठीक है, बिना किसी पीनस के, बिना किसी, it is called cloacal kiss, ठीक है। So the fertilization is internal only but without penis, except for जो फ्लाइटलेस बर्ड्स है जिनको भगवान ने पीनस दिया है, ओके, ठीक है। और मुझे क्या बताना था यहाँ पे, रेस्पिरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इनकी रेस्पिरेशन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बतानी है। देखो, तुम्हें चलते चलते थकान हो जाती है, बर्ड को उड़ते उड़ते कितनी थकान होती होगी, उड़ना is a lot of मेहनत। So they have a very different kind of respiration, I tell you. They have lungs, जैसे कि लंग्स होते हैं नॉर्मल लोगों के पास, but with lungs they have something very special called air sac. अब एयर सैक क्या होता है मैं तुमको समझाती हूँ। इतना समझ में आ गया? बोलो, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? अच्छा, हाँ, जो बच्चे प्लांट फिजियो प्लांट फिजियो चिल्लाते रहते हैं, फोटोसिंथेसिस शुरू कर रही हूँ आज, तो ज़रा अपना खुद भी जान लो, अपने भाई बहनों को भी बता दो, अपने रिश्तेदारों को भी बता दो, अपने स्कूल वालों को भी बता दो, गाँव वालों को भी बता दो, है ना, गली मोहल्ले वालों को भी बता दो कि फोटोसिंथेसिस शुरू हो रहा है। सो जो बच्चे प्लांट फिजियो का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, छः बजे आज प्लांट फिजियो की क्लास है। चलो, तो मैं इसके रेस्पिरेशन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताती हूँ, इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट। देखो, सी ह्यूमंस में कैसे होता है देखो, अपा मान लो ये कोई बंदा है, what happens, यहाँ से एयर अंदर जाती है। ध्यान से देखो मैं क्या बताना चाह रही हूँ, ध्यान से देखोगे तो समझ में आएगा, नहीं तो कभी नहीं जान पाओगे कि एयर सैक का कॉन्सेप्ट क्या है। देखो यहाँ से ऑक्सीजनेटेड एयर अंदर जाती है, यहाँ से गैशियस एक्सचेंज होता है एल्वियोलाई से, है ना, यहाँ से ऑक्सीजन जो है ब्लड में चली जाती है, एल्वियोलाई में क्या भर जाती है, CO2 भर जाती है बहुत सारी। तो मान लो यहाँ पे CO2 भर गई, अब ये CO2 ऊपर जाके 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 यहाँ से तुम बाहर निकाल देते हो CO2। अब सोचो जब तक CO2 बाहर निकल रही है, क्या इसके पास गैशियस एक्सचेंज करने के लिए एयर है? नहीं। जब तक CO2 बाहर निकल रही है एल्वियोलाई वेट करेगा कि कब मेरे पास दोबारा सांस आएगी, है ना। फिर जब CO2 पूरी निकल जाती है फिर हम दोबारा सांस लेते हैं और दोबारा से इसके पास ऑक्सीजन आती है गैशियस एक्सचेंज करने के लिए। That means humans में कुछ समय ऐसा होता है जब गैशियस एक्सचेंज नहीं हो रहा होता है ना, क्योंकि लगातार जब हम सांस अंदर ही अंदर तो नहीं भरते रहते ना, एक बार भरते हैं फिर छोड़ देते हैं, है ना, फिर वेट करते हैं दूसरी सांस आने का, तभी गैशियस एक्सचेंज होगा। बर्ड में ऐसा नहीं होता। Birds are very very, you know, I tell you what they do. So let's imagine a bird. What it does is, ये मान लो एक सांस ले रहा है यहाँ से, imagine this is a very hypothetical diagram but you will understand. ये यहाँ से एक सांस ले रहा है, अब ये डायरेक्टली इस सांस को लंग्स पे नहीं भेजता, ये एक चेम्बर में भेजता है जिसको बोलते हैं air sac, S A C, air sac. So मान लो ये, अब suppose this this bluish thing is air, oxygen rich air, and it enters here, okay. Then यहाँ से ऐसे, मतलब so this is all hypothetical, I hope you understand, okay. ये जो डायग्राम है ये बहुत कुछ हाइपोथेटिकल है, बट तुम्हें बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा कि हो क्या रहा है। देखो यहाँ पे फिर एक और एयर सैक होता है, ठीक है, और फिर यहाँ पे ले जाके लंग्स होते हैं हमारे प्रॉपर, ये हमारा लंग होता है, मान लो लंग होता है, एंड फिर यहाँ पे ले जाके एक और एयर सैक होता है लंग्स के आगे, यहाँ पे एक और एयर सैक होता है, एंड फिर ये यहाँ पे ऐसे जुड़ जाता है। तो अपने पास ये एयर सैक बना लूँ, these are all air sacs. अब देखो फन क्या है, फन ये है, अब जैसे जैसे मैं बताती जा रही हूँ ध्यान से सुनो। बर्ड ने पहली सांस ली, पहली सांस ली, यहाँ से ये सांस आई ब्लू कलर की, यहाँ पे आई ओ ओ ओ, Okay, better now. See, bird ने यहाँ पे सांस ली, यहाँ पे आई, यहाँ भर गई हवा, फिर यहाँ पे आई, फिर यहाँ से यहाँ भर गई, फिर यहाँ पे आई, लंग्स में चली गई। ठीक है, तो ये मैं हटा रही हूँ, सीधा बस यहाँ पे बना रही हूँ कि ये लंग्स में चली गई। अब यहाँ पे गैशियस एक्सचेंज हो रहा है। अब जब तक बर्ड का गैशियस एक्सचेंज हो रहा है, बर्ड एक और सांस ले लेता है, मतलब पहली सांस अभी बाहर नहीं निकाली, दूसरी सांस ले लेगा और एक और बार यहाँ पे कुछ ऑक्सीजनेटेड एयर भर लेगा, भर ली। अब यहाँ पे गैशियस एक्सचेंज हो गया। अब नाउ यहाँ से डीऑक्सीजनेटेड एयर जो मैं रेड कलर में बना रही हूँ यहाँ पहुंच गई। This deoxygenated blood comes here, sorry air comes here, यहाँ से ये हटा देते हैं। नाउ सी केयरफुली, लंग्स को वेट नहीं करना पड़ रहा है अब कि कब ये डीऑक्सीजनेटेड एयर यहाँ जाएगी, फिर कब ये बाहर निकलेगी, फिर अगली सांस आएगी तब उसको ऑक्सीजन मिलेगी। नहीं, पहले से ऑक्सीजन स्टोर करी हुई है। जैसे ही ये गंदी हवा CO2 वाली यहाँ से बाहर निकलेगी, ये यहाँ से यहाँ जाएगी और यहाँ से फिर यहाँ पहुंच जाएगी, and there will be gaseous exchange. अब ये रेड वाली बाहर निकल गई, ये रेड वाली बाहर निकल गई, ये वाली इधर जा चुकी है, रेड वाली बाहर निकल चुकी है, गैशियस एक्सचेंज हो रहा है। तब तक एक और सांस भर जाएगी और यहाँ पे फिर से भर जाएगी। समझ रहे हो, ऐसे चलता रहेगा। यहाँ पे सांस भर गई ऑक्सीजन वाली, ये डीऑक्सीजनेटेड होके ये यहाँ से जब तक बाहर निकलेगी तब तक ये आ जाएगी, जब वो बाहर निकल गई फिर नहीं आके यहाँ पे स्टोर हो जाएगी। सो बर्ड के लंग्स में कभी भी ऐसा समय नहीं होता जब वहां पे गैशियस एक्सचेंज ना चल रही हो। And this super human kind of respiration is supplemented by air sac. Am I clear with this? Please tell me. समझ में आ गया? बोलो। एयर सैक का इंपॉर्टेंस समझ में आ गया तो मैं आगे चलना चाहती हूँ। ये खत्म हो चुका है। This class is over. No no not this class is not over, class Aves Aves is over. Please tell me. Kiran Vishwakarma, good evening, please tell me now. कैसे से सुस्त बच्चे हो, मैं पूछती रहती हूँ हो गया बच्चों, हो गया बच्चों, बता दो। ओके डन डन डन। तुम लोगों को इतनी क्यों खुशी होती रहती है मैंने मेहंदी लगाई है तो? मेहंदी मैम मेहंदी लगाई है, हैं मेहंदी लगाई है। <laughs> चलो अब पढ़ लें, बर्ड्स खत्म हो गया, एग्जाम्पल लर्न कर लेते हैं बस। ओके आओ देखते हैं।
Okay, their endoskeleton is fully ossified, मतलब पूरा बोन से बना हुआ है। And the long bones are hollow with air cavities. Long bones के अंदर खालीपन जगह है जहाँ पे एयर कैविटीज है, न्यूमैटिक बोन्स हैं, ये याद करना है जरा। The digestive tract of birds has two additional chamber, जिनकी अभी बात की थी मैंने, the crop and the gizzard. अभी अभी बात हुई है क्रॉप एंड द गिजार्ड की, क्या बोलते हो? Heart is completely four chambered. अब देखो ये मैं पहले बता चुकी हूँ, बर्ड्स और मैमल्स का फोर चेम्बर्ड हार्ट, एम्फीबियन और रेप्टाइल का three chambered heart, bird fish का टू चेम्बर्ड हार्ट, रेप्टाइल में एक्सेप्शन क्रोकोडाइल का फोर चेम्बर्ड हार्ट, याद है ना। तो birds have a four chambered heart, they are warm blooded, homeothermous, ये भी मैं पहले ही बता चुकी हूँ, ठीक है। They are warm blooded homeothermous animals and they are able to maintain a constant body temperature maintain करके रखते हैं, ये आप बात कर चुके हैं। Respiration is by, respiration is by lungs, lungs से होती है। अच्छा प्लीज ये NEET में कोई नहीं गलत करके आएगा, एयर सैक से कोई गैशियस एक्सचेंज नहीं होता, प्लीज पे अटेंशन, कोई भी बच्चा ये गलत नहीं करके आएगा। एयर सैक से कोई गैशियस एक्सचेंज नहीं होता है, air sacs are there simply to supplement your respiration. जितना गैशियस एक्सचेंज होता है सब लंग्स से होता है, please understand this. So respiration takes place through lungs, air sacs are simply there to help you, okay. Air sacs are connected to lungs, supplementing respiration. Sexes are separate, fertilization is internal, cloacal kiss. They are oviparous, eggs ले करते हैं, डेवलपमेंट is direct, कोई लार्वल स्टेज नहीं होती। अब देखो इनके एग्जाम्पल लर्न करने बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। कॉर्वस क्रो लर्न हो जाएगा, कॉर्वस क्रो लर्न हो जाएगा, क्रो को कॉर्वस कहते हैं। कोलुम्बा पीजन, पीजन मैं I hope तुम लोग एनसीईआरटीज लेके बैठते हो, क्योंकि अगर तुम बिना एनसीईआरटी के आप बैठे हो ना मेरी क्लास में तो तुम्हारा समय और तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद है, ठीक है। हजार बार बोल चुकी हूँ एनसीईआरटी लेके बैठना है। अब सुनो एनसीईआरटी खोलो, कोलुम्बा पीजन, तो हमें कैसे याद करना है? पीजन जाता है मैसेंजर बन के, है ना, हमारी चिट्ठियाँ लेके पीजन जाते होते थे, तो वो कहाँ गया इस बार? कोलंबिया में गया है। कोलंबिया एक कंट्री है ना, साउथ अमेरिका में कहीं कंट्री है। सो कोलंबा को हमने याद करना है कोलंबिया से, कोलंबिया में हमारी चिट्ठी लेके गया हुआ है पीजन, ठीक है, पीजन का हो गया कोलंबा। आ जाओ सिट्टाक्यूला, पैरेट। कौन है जो सिटियां मार सकता है? कौन है जो ह्यूमंस की तरह बात कर सकता है, ऐसे सिटियां मार सकता है? सो सिट्टाकुला, सिटी से याद रखना है, सिट्टाकुला है हमारा पैरेट, याद हो जाएगा। अगला देखो स्ट्रूथियो ऑस्ट्रिच, ये नहीं पता कैसे याद करोगे यार, ये मुझे ऐसे लर्न हो जाता है स्ट्रूथियो। अब तुम लोगों को नहीं पता मुझे कैसे लर्न कराना है, ट्रूथ से लर्न करती हूँ मैं कि this is a truth की ये सबसे लार्जेस्ट बर्ड है, सो, मुझे याद हो जाता है, तुम जैसे मर्जी लर्न करो। Struthio is ostrich. Next Pavo peacock, Pavo cristatus, ये भी याद हो जाता है, पैवो is peacock.
एप्टीनोडाइट्स, ये याद करा देती हूँ मैं तुम्हें। एप्टीनोडाइट्स, क्या तुम्हारे दिमाग में क्या आता है एप्टीनोडाइट्स से? एक ऐसा बर्ड जिसको डाइटिंग करने की ज़रूरत है, एप्टीनोडाइट्स, है ना? क्यों? कभी पेंगुइन्स को देखा है कितने मोटे होते हैं? ये ये तुम लोगों ने अगर वो ले लिया है, स्क्रीनशॉट ले लिया है, तो मैं आगे चलना चाहती हूँ, प्लीज़ मैं इस पर कुछ बनाना चाहती हूँ। Have you taken a screenshot? Yes, done. Snehita, कल क्लास है बेटा, चार बजे भी है और छः बजे भी है, ठीक है। देखो पेंगुइन देखा है तुम लोगों ने कभी? इमेजिन कर सकते हो तुम पेंगुइन, जिन्होंने नहीं भी देखा, डिस्कवरी वगैरह में से सबने देखा होता है। इतना मोटा होता है, इतना मोटा, ऐसे उसके पंख होते हैं, यहाँ पे उसके पैर होते हैं। सो, इसको डाइटिंग करने की ज़रूरत नहीं है तो किसको डाइटिंग करने की ज़रूरत है भाई? ही इज़ the one, ऐसे ऐसे करके चलता है मोटू सा। So Aptenodytes is penguin. Last example बचा हमारे पास नियोफ्रॉन वल्चर। देखो मैं कैसे याद करती हूँ, मैं तुम्हें बता देती हूँ। नियोफ्रॉन को याद करती हूँ मैं नेफ्रॉन से, ठीक है। नेफ्रॉन कहाँ मिलता है अपने को? किडनी में मिलता है। तो मैं हमेशा इमेजिन करती हूँ वल्चर लोगों की किडनियाँ निकाल के खा जाते हैं, क्योंकि तुम्हें पता है वल्चर मीट ईटिंग बर्ड होता है ना। तो मैं ऐसे इमेजिन करती हूँ कि लोगों के नेफ्रॉन निकाल निकाल के खा रहा है या किसी भी एनिमल के नेफ्रॉन निकाल के खा रहा है, तो मुझे याद हो जाता है नियोफ्रॉन से वल्चर। अब तुम लोगों को याद है कि नहीं ये नहीं मुझे पता। बोलो आगे चलूँ? We are done. Mammals ख़त्म करते हैं, काम ख़त्म करते हैं। ओके प्रतीक, शाकिर आलम, मज़े आ रहे हैं तुम्हें लेक्चर लगा के? अरे वाह। एपिटाइट, एपिटाइट होता है भूख लगना। चलो आज तो ख़त्म कर दिया जाए, आज नहीं छोड़ेंगे हम एनिमल किंगडम को। नेक्स्ट, अच्छा ये फोटोएं देख लेना बच्चों। ये पैरेट है Pavo, this is Psittacula, this is Struthio and this is Neophron. तो जरा इनको देख लो, क्वेश्चन आ सकता है NEET में अगर डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन, इस बार डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं क्योंकि AIIMS तो हो नहीं रहा, तो AIIMS के सारे डायग्राम NEET में आ सकते हैं, ठीक है। तो जरा फोटो फोटो ध्यान से देख के जाना। चलो मैमल्स पे चलें। अब देखो मैमल्स जितने छोटे में बना दिया है ना एनसीईआरटी में, मैमल्स को जितनी इज्जत और मान सम्मान मिलना चाहिए था उतना मिला नहीं एनसीईआरटी में। मैमल्स, हालांकि एक मैमल के बारे में फिर पूरी बुक लिख डाली इन्होंने, ह्यूमन फिजियोलॉजी, वो एक अलग बात है, but mammals are really one of the most successful animals to have lived on this earth ever. आज तक जितने भी एनिमल्स, जितने भी ऑर्गेनिजम्स रहे हैं, मैमल्स सबसे सक्सेसफुल एनिमल्स में से एक हैं। I mean they are like super powers because they have a developed brain, more developed than any other animal. Okay, and उसमें फिर ह्यूमंस ने तो चार चांद लगा ही दिए हैं, we are like the boss of all animal kingdom. So कुछ बेसिक फीचर्स होते हैं मैमेलिया के जो मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ।
F E A T U R E S, अरे स्पेलिंग की ऐसी तैसी हो जाती है मैमेलिया की। अब देखो ऐसे फीचर्स जो तुम्हें लगता है कि कुछ भी स्पेशल नहीं है वो एक्चुअली स्पेशल है, because they belong to us and nobody else. One, तो मैमल्स का नाम कहाँ से आया? Mammary glands, functional, F U N C T I O N, functional mammary glands in females. वैसे तुम्हें बताऊं, मैमरी ग्लैंड्स फीमेल्स में तो फंक्शनल होते ही हैं, कुछ मेल्स में भी फंक्शनल होते हैं। There are weird mammals called prototherians, जिनमें डक बिल्ड प्लाटिपस एक है। उसमें मेल और फीमेल दोनों ही बेबी को दूध पिलाते हैं क्योंकि दोनों के पास ही फंक्शनल मैमरी ग्लैंड्स होते हैं। ये आई, ठीक है। अगर ह्यूमंस में भी ऐसा होता तो ज़्यादा बेटर होता, सो बेबी की परवरिश अच्छी हो जाती, क्योंकि मम्मियाँ तो आजकल ऑफिस चली जाती हैं, बेचारे बच्चे क्या करेंगे, है ना। सोचो how good it would have been, evolutionary advantage हो जाता हमारे पास। सो फंक्शनल मेमोरी ग्लैंड्स ये सबसे यूनिक फीचर है। Then next feature, hair on body. अब तुम्हें लगेगा यार मैम ये क्या फीचर है गंदा सा, बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है। हालांकि लड़कियां तो, हम तो देखो सब वैक्सिंग वुक्सिंग करा के हम तो कहते हैं भैया we don't like, but see this is hair on body and we like that. So hair on body के दो पर्पस थे। पहला तो आपकी हीट को बचाना, ठीक है, ठंड था यार पहले, सर्दी होती थी, बहुत ज़्यादा ही ठंड थी कुछ दुनिया में, तो अपने को एक कोटिंग मैट मिल जाता था, जैसे भालू होते थे वैसे ही हम होते थे पहले, ठीक है। दूसरा, जब हम लड़ाई झगड़ा, अब देखो ह्यूमंस आर वेरी सॉफ्ट है ना, अब ऐसे ह्यूमन को जंगल में छोड़ दो, सोचो जंगल के जानवर उसका क्या करेंगे, तो हम ऐसे जंगलों में रहते थे, वो तो हमारे पास दिमाग ज़्यादा था तो हम बच गए, नहीं तो हमें एक कब का एक्सटिंक्ट कर दिया जाता है ना, हमारे पास दांत हैं ना हमारे पास नाखून है, क्या है, है ना। तो ह्यूमंस की एक पावर ये थी कि वो जैसे गुस्सा होते थे तो अपना एड्रीनालिन वाला रिस्पॉन्स होता है ना, बाल ऐसे खड़े हो जाते हैं, है ना, गूज बम्स आ जाते हैं, तो ह्यूमंस ऐसे बड़े बड़े लार्ज दिखने लगते थे, तो अपने को फ़ायदा था उस चीज़ का। अब तो क्या है, बचा ही नहीं कुछ भी। Then next, ear pinna. मैंने कहा था ना तुम लोगों को ईयर पिन्ना और कहीं नहीं मिलेगा, सिर्फ यहीं पे ही मिलेगा। अब इमेजिन कर लो, फिश पे इमेजिन कर लो, बर्ड पे इमेजिन कर लो, कभी किसी के कान देखें किसी बर्ड के ऐसे नहीं देखे ना, अपने पास है। फ़ायदा क्या होता है, ये साउंड कलेक्शन के काम आता है। देखो अब मेरी बात ही तुम लोग सुन रहे हो, ऐसे कप करके देखो, you will hear me better just by this. Why? Because we are able to gather more sound. So it is not uh, vestigial, it is very important. Ear pinna. Then diaphragm. Diaphragm जो कि रेस्पिरेशन में हमारे बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, मैमल्स की अपनी इन्वेंशन है, किसी के पास नहीं था पहले। Then mammalian teeth, जैसे ह्यूमंस में पढ़ते ना हेटेरोडोंट, डायफाइडोंट और थिकोडोंट, तीन फीचर्स पढ़े ना ह्यूमन टीथ के, एग्जैक्टली वो सभी मैमल्स के फीचर्स हैं एक्चुअली, सिर्फ ह्यूमन के फीचर नहीं है। लिख रही हूँ। डाइफायोडोंट मतलब दो बार दांत आते हैं, जैसे अपने आते हैं बच्चों में मिल्क टीथ आते हैं और एडल्ट आते हैं फिर बड़ों में, है ना, डाइफायोडोंट।
थीकोडॉन्ट, थीकोडॉन्ट क्या होते हैं? सॉकेट में एम्बेडेड होते हैं जॉ के, है ना। एंड हेटेरोडॉन्ट, हेटेरोडॉन्ट क्या होते हैं? हेटेरोडॉन्ट होते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ होना। ये मैं इसलिए डिटेल में नहीं बता रही हूँ, बता चुकी हूँ बहुत बार। डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ होना, इंसाइजर्स होना, कैनाइन्स होना, प्रीमोलर होना, मोलर होना, डेंटिशन। ठीक है भाई लोग, एक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर आ गया। अब बाकी फीचर्स जो है ना, <clears throat> क्या हो गया madam, you are, you are very cute. अच्छा, यू आर वेरी क्यूट कहना चाह रहे हो, thank you, thank you so much. अरे बच्चों, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, कॉर्पस कैलोजम। ये तुम लोगों को क्या दिक्कत है मैम, अनअकैडमी वाली शर्ट नहीं पहनी आपने? ए अनअकैडमी की जैकेट पहनी है मैंने, ठीक है। नहीं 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 स्नेहिता, मेल्स प्रेग्नेंट नहीं होते हैं प्रोटोथीरिया में, सिर्फ फीमेल प्रेग्नेंट होती है, लेकिन बेबी को फीड दोनों कर सकते हैं, मेल और फीमेल कर सकते हैं। चलो अब सुनो, कॉर्पस कैलोजम क्या होता है? अपने, अ, सेरिब्रम के दो हाफ होते हैं ना, एक इधर वाला हाफ एक इधर वाला हाफ, उसको जोड़ने के वाला जो बीच में बैंड होता है, कॉर्पस कैलोजम हमारे पास है। तुम्हें पता है कितना इंपॉर्टेंट है कॉर्पस कैलोजम? तुम लोग को लगता है क्या बकवास है, एक और चीज़ पढ़नी पड़ जाती है हम लोगों को, लर्न करनी पड़ जाती है। It is very important. One half of the brain is connecting with other half of the brain. अगर दूसरों के पास ये होता तो वो भी बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जाते हैं, ठीक है। कॉर्पस कैलोजम सिर्फ हमारे पास है, ठीक है। बाकी बेसिक फीचर्स है वो तुम्हें लिख, तुम्हें पता ही है, फोर चेम्बर्ड हार्ट और होम्योथर्मी लिख रही हूँ मैं क्योंकि वो तुम लोगों को पहले ही आता है। फोर चेम्बर्ड हार्ट तो बर्ड्स में भी है और क्रोकोडाइल में भी है, और homeothermy warm blooded, warm blooded है हम, बॉडी टेम्परेचर अंदर मेंटेन करके रखते हैं। अब ना मैं तुम्हें मैमेलिया के ना थोड़े से ग्रुप्स बता देती हूँ, ठीक है। मैमेलिया क्लास है, सब क्लासेस बता देती हूँ, उसकी इंपॉर्टेंट है ताकि तुम कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में जान सको। जानना तो पड़ेगा तो जान ही लेते हैं। आओ बच्चों, आज मुझे ब्लू से लिखने में इतने मजे आ रहे हैं ना, सब ब्लू रंग डालूंगी आज मैं, तुम देखो। तीन सब क्लासेस हैं अपने पास, प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया and Eutheria. Prototheria, Metatheria, Eutheria. अब तुम कहोगे मैम मैं सुसाइड कर लूँगा ये लर्न करने से पहले, कोई ज़रूरत नहीं है, लर्न करना भी नहीं है। सिर्फ मैं तुम्हें इसलिए बता रही हूँ ताकि तुम्हें पता चल जाए किस प्रकार के मैमल्स होते हैं, क्योंकि हमें आगे ना एग्जाम्पल्स लर्न करने हैं, तो क्यों ना हम अभी सीख लें, तो फिर एग्जाम्पल्स लर्न करने में आसानी हो जाएगी। प्रोटो का मतलब होता है पुराना, यू का मतलब होता है सच्चा, थीरिया का मतलब होता है बीस्ट, जानवर, सच्चे जानवर हम हैं, ठीक है। यूथीरिया ट्रू बीस्ट्स, इसमें आप आते हैं, प्लेसेंटल मैमल्स को बोलते हैं। मेटाथीरिया चेंजिंग बीस्ट्स, इनको मार्सुपियल्स को बोलते हैं, मार्सुपियल्स। और प्रोटोथीरिया होते हैं एग लेइंग मैमल्स। आप ध्यान से सुनो, प्रोटोथीरिया होते हैं सबसे पुराने मैमल्स जो बने थे, they are the most primitive mammals, मतलब इतने प्रिमिटिव है। अपा किससे बने अभी बताया था मैंने, रेप्टाइल से बने। रेप्टाइल्स एग ले करते हैं, मैमल्स की खास बात ये होती है हम बच्चे पैदा करते हैं, हम एग्स ले रखने में विश्वास नहीं करते। ये इतने कमीने होते हैं, they lay eggs. Okay, so basically अगर मैं कहूँ कि हाय गलत हो गया, that they are the connecting link between reptiles and mammals, तो क्या ये बात सच है? ये बात बिल्कुल सच है। They have some features of reptiles, ठीक है। So they are the connecting link between reptile and modern mammals, पहली बात तो, ठीक है। इसमें अब ये इनके ना, इनके भी अलग ही स्टोरी है, ठीक है, बड़े वियर्ड से होते हैं इनके पास। देखो मैमल्स का बेसिक फीचर होता है स्क्रोटम सैक होना, मतलब टेस्टिस बॉडी से बाहर लाई करती है मेल्स में हमारे, इनके नहीं करती है, इनकी इंट्रा एब्डोमिनल टेस्टिस होती है। पहले तो ये बहुत ही अजीब बात है। देन और भी बहुत वियर्ड चीज़ें पर मैं तुम्हें बताऊंगी नहीं। सबसे वियर्ड चीज़ ये है कि एग लेइंग है, दूसरा मदर फादर दोनों मिल्क पिलाते हैं, तीसरा इनके पास निप्पल्स नहीं होते, ठीक है, मेमोरी ग्लैंड्स दोनों के पास है, निप्पल्स नहीं होते, तो बच्चे दूध कैसे पियेंगे? उनके हेयर पे लग जाता है दूध, बेचारे वो मिल्क को ऐसे हेयर को सक कर करके मिल्क पीते हैं। बट ऐसा NEET में कुछ भी नहीं आने वाला है। NEET में जो आएगा सुनो, एग्जाम्पल आएगा, एग्जाम्पल ऑर्निथोरिंकस। ऑर्निथो का मतलब क्या होता है? Bird. Ornithology is the study of birds, ठीक है। ऑर्निथो क्यों? क्योंकि इस बंदे की बर्ड जैसी बीक होती है, डक जैसी बीक होती है, डक बिल्ड प्लेटिपस का नाम है ये। Ornitho, R H Y N C H U S, एक बार स्पेलिंग प्लीज चेक कर लेना, डक बिल्ड प्लेटिपस।
ठीक है। एक एकिडना इसका मेंबर है, ये दिख रहा है यहाँ पे, ये दिख रहा है, नहीं दिख रहा, यहाँ लिख देती हूँ एकिडना। एकिडना कौन है? Spiny ant eater. इसका साइंटिफिक नेम क्या है? नहीं चाहिए, टैकीग्लॉसस होता है बट नहीं चाहिए क्योंकि एनसीईआरटी में नहीं दिया। कोई साइंटिफिक नेम नहीं करेंगे हम जो एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ, ठीक है। प्रोटोथीरिया हो गया। अब देखो मेटाथीरिया और यूथीरिया, ये इसको बोलते हैं प्लेसेंटल क्योंकि इसमें प्लेसेंटा बनता है। प्लेसेंटा तुम लोग समझते हो क्या होता है? प्लेसेंटा क्या होता है? बच्चे और मदर के बीच में एक ना टिश्यू बन जाता है जिससे मदर न्यूट्रिशन देती है बच्चे को, ठीक है। अब मेटाथीरिया ना एग्स ले करता है, एग ले वालों का तो सिंपल सा काम है, अंडे के अंदर से न्यूट्रिशन मिल जाएगा, इसको प्लेसेंटा से न्यूट्रिशन मिलेगा। इसको कैसे मिलेगा भाई को? देखो these are pouched mammals, ठीक है, इनके पास एक पाउच होती है, इनमें प्लेसेंटा बनता है पर बहुत ही वीक प्लेसेंटा बनता है, बहुत ही वीक प्लेसेंटा बनता है जो कि बच्चे को सपोर्ट नहीं कर पाता बहुत ज़्यादा समय तक। हमारे अंदर बनता है बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेसेंटा, तो हमारा जेस्टेशन पीरियड बहुत लंबा होता है। जेस्टेशन पीरियड क्या होता है? प्रेगनेंसी। तो अच्छा हमारा स्ट्रॉन्ग प्लेसेंटा होता है तो हम अपने बच्चों को खूब भर भर के न्यूट्रिशन देते हैं। तो जब हमारा बच्चा पैदा होता है, हमारा बच्चा कितना बड़ा पैदा होता है ह्यूमंस का देखा है, ठीक है, डिलीवरी के टाइम तभी तो इतनी दिक्कत होती है क्योंकि ह्यूमंस के बच्चे, मैमल्स के बच्चे बहुत तगड़े डेवलप्ड होते हैं, उनका ब्रेन अच्छा खासा डेवलप्ड होता है, तो you know vaginal canal से उसको बाहर निकलने में दिक्कत आती है। Okay, now due to a very strong placenta we have a long gestation period, ठीक है, and we have more developed babies. Marsupials have very weak placenta. Kangaroo को इमेजिन करो तो ये बहुत ना प्री मैच्योर से बेबीज को डिलीवर कर देते हैं। कैंगरू की मम्मी कितनी बड़ी होती है, कैंगरू सोचो कितनी बड़ी मम्मी होती है, कितना सा कैंगरू पैदा करती है वो, one percent of the body weight, less than one percent of the body weight, इतना सा बच्चा पैदा करती है, छोटू सा, ठीक है। ह्यूमंस में मम्मी कितनी सी होती है, इतनी सी, पाँच फुट पाँच इंच की, पाँच फुट चार इंच की, बच्चा कितना बड़ा पैदा करती है, तीन किलो का। सो, हमारे बच्चे ज़्यादा मेच्योर होते हैं because of a stronger placenta. They have a weak placenta. तो इसमें अब क्या करें, अब इतने अनडेवलप्ड बच्चे पैदा कर दिए तो क्या करें, देखो क्या करती है मम्मी कैंगरू, क्या करती है। So I am trying to make a kangaroo here, okay okay let's see, okay I am not sure what is this but okay, so this is the pouch. Okay, so I I want to make a kangaroo. Mamma kangaroo क्या करती है, अनडेवलप्ड बच्चे को, बहुत ही कम डेवलप्ड बच्चे को पैदा करके इस पाउच में डाल देती है। इस पाउच में आ जाता है छोटा बेबी कैंगरू, ठीक है, छोटा बेबी इसमें आ जाता है।
अब ये इसी में डेवलप होता रहता है। यहाँ पे ना मम्मी के निप्पल्स होते हैं यहाँ पे, तो यहीं पे दूध पीता रहता है और यहीं पे बड़ा होता रहता है, और ये तब तक यहीं पे रहता है जब तक ये अच्छा खासा बड़ा नहीं हो जाता। बहुत बड़ा होता है तब उसके बाद मम्मा बाहर निकालती है इसको। तो इनका फीडिंग पीरियड बहुत बड़ा होता है। हमारा जेस्टेशन पीरियड ज़्यादा होता है, इनका फीडिंग पीरियड बहुत बड़ा होता है। बेबीज ये बहुत ही ऐसे अनडेवलप्ड से टुच्चू से बेबीज पैदा करते हैं, ठीक है ना। सो, इसमें अपन एग्जाम्पल पढ़ते हैं। अभी अपन ने कैंगरू को पढ़ा है, मैक्रोपस, ठीक है। बाकी सारे ट्रू प्लेसेंटल्स होते हैं जैसे कि हम, इसमें तो बहुत ही एग्जाम्पल आने वाले हैं। चलो अब एनसीईआरटी से रीडिंग करें, खत्म करो बात को, खत्म करो बात को, ऑलरेडी खत्म कर चुके हैं हम, बस रीडिंग करनी है एनसीईआरटी की। Am I clear with this? इसका एक बार स्क्रीनशॉट लेना तो लो। स्नेहित <laughs> बच्चा पूछ रहा है मैम ह्यूमन मेल कैसे प्रेग्नेंट हो सकता है? ह्यूमन मेल प्रेग्नेंट हो सकता है बेटा ऑपरेशंस के बाद, बहुत सारे ऑपरेशंस कराना पड़ता है, ठीक है। So then ultimately a person can become pregnant, a male can become pregnant if he has female parts, uterus, everything they can. Okay, let's study. <coughs> Where is it? Okay, they are found in variety of habitats. NCERT खोलो अपनी, रीडिंग करोगे साथ साथ, मेरी शक्ल नहीं देखोगे। पोलराइज कैप्स, डेजर्ट्स, माउंटेन्स, हर जगह मिलते हैं। इसका राज क्या है, कैसे मिल पाते हैं? डार्क केव्स, ग्रासलैंड्स, कैसे मिल पाते हैं इतने डाइवर्स में? क्योंकि भैया हम वार्म ब्लडेड हैं, so we are able to you know go into any extreme temperature, and also we are intelligent, so we are able to adapt to the environment. Some of them have adapted to fly, जैसे कि बैट। बैट का scientific name Pteropus, flying fox, bat एक प्रकार का बैट होता है फ्लाइंग फॉक्स, ये रहा टेरोपस। लिव इन वाटर जैसे कि वेल, ब्लेनोप्टेरा, ठीक है, dolphin, Delphinus. The most unique mammalian character. अच्छा देखो, तुमने बहुत सारे यूनिक कैरेक्टर पढ़े हैं, मोस्ट यूनिक कौन सा अगर क्वेश्चन आ गया तो मेमोरी ग्लैंड्स बोलोगे भैया, मेमोरी ग्लैंड्स के ऊपर ही हमारी क्लास का नाम है। The most unique feature is presence of mammary gland, milk producing glands by which the young ones are nourished. They have two pairs of limbs, दो हाथ दो पैर, adapted for walking, running, climbing, burrowing, swimming, flying. The skin of, ये समझ गए ना कौन है? ये ऑर्निथोरिंकस है, ये मैक्रोपस है और ये टेरोपस है, ये ब्लेनोप्टेरा वेल।
The skin of mammals is unique in possessing hair. Hair है भैया हमारे पास, अभी देखा था। एक्सटर्नल ईयर्स और pinna are present. Different type of teeth, heterodont kind of dentition is present. Heart is four chambered, अभी पढ़ा है। They are homeothermous, warm blooded पढ़ा है। रेस्पिरेशन इज बाय लंग्स, बिल्कुल सही। अच्छा, तो अब तुम सोचते हो कि मैम वेल लंग्स से कैसे रेस्पिरेशन करेगी? भैया वेल तो पानी में होती है ना बेटा जी, वेल ऊपर आती है सांस लेने के लिए, पानी में सांस नहीं ले सकती वो। सोचो, हिम्मत देख रहे हो लड़की की, पानी में सांस नहीं ले सकती लेकिन पानी में रहती है, लंग्स होते हैं उसके पास, गिल्स नहीं होते, ठीक है। सेक्सेस आर सेपरेट, भैया मेल फीमेल सेपरेट होता है। Fertilization is internal, obviously internal ही होनी चाहिए। They are viviparous with a few exceptions. Viviparous होते हैं बच्चों को जन्म देने वाले, एक्सेप्शन कौन सा है? ऑर्निथोरिंकस। डेवलपमेंट इज डायरेक्ट, कोई लार्वा तो नहीं बनता हमारा, कीड़े तो नहीं पैदा करते हम, फिर वो बच्चे बना देते हो हम बाद में ना। आर बी क्लियर? चलो आगे एग्जाम्पल लर्न करते हैं। चलो कल का टाइमिंग भी यही रहेगा, हमीद हमीद बिल्कुल बिल्कुल यही टाइम रहेगा बेटा, चार बजे और छः बजे। चलो एग्जाम्पल लर्न करने की कोशिश करते हैं। ओवीपेरस अपने को पता है, है ना, ऑर्निथोरिंकस, प्लेटिपस, है ना। वीवीपेरस तो आगे बहुत एग्जाम्पल है। मैक्रोपस अभी अपन ने पढ़ लिया, कैंगरू, मैक्रो बड़ा सा, देखो मैं कैसे याद करती हूँ, कैंगरू ना मुझे बहुत ही बड़ा सा लगता है, और कैंगरू होते भी बहुत बड़े हैं यार, तो बड़ा सा जाइंट सा एनिमल, मैक्रो, मैक्रो मतलब लार्ज, ठीक है। So Macropus is kangaroo. Pteropus flying fox, यार अब ये कैसे याद करोगे? देखो मुझे तो याद है, अब तुम देख लो कैसे याद करोगे, I don't know, I seriously don't know. ये इजी है, देखो कैमेलस, कैमल, यार कैमेलस कैमल ही होएगा, कुत्ता बिल्ली तो होने से रहा। मकाका मंकी, नाम से पता चल रहा है, macaque monkey. Rattus rat, Canis dog, Felis cat, Elephas elephant, Equus, ये याद कर लो भैया, इक्वस हॉर्स होता है, ठीक है, Equus horse. Delphinus dolphin, Balaenoptera blue whale, देखो ये ये भूल सकते हो, मैं ऐसे याद करती हूँ, ब्लू से याद करती हूँ, बलेनो और ब्लू बहुत ही पास पास है ना, तो बलेनो ब्लू को जोड़ देती हूँ, ब्लू वेल बन जाता है मेरा, ठीक है। Panthera tigris tiger, Panthera leo lion. अब इसमें से क्या भूल सकते हो तुम, बताओ कौन सा याद नहीं होगा, बताओ बताओ। हाँ जी बोलिए।
It's okay, relax. ओए तुम लोग ना जो बच्चे पढ़ रहे हो पढ़ते रहा करो, ज़्यादा ऐसे कमेंट्स पे अगर तुम ध्यान दोगे तो बेटा ना तुम पढ़ पाओगे ना तुम कुछ बन पाओगे। इनके माँ बाप ने इनको यही सिखा के भेजा है, इनकी माँ ने इनको यही सिखा के भेजा है, समझ रहे हो? ऐसे ही घर में अपनी माँ बाप से बातें करते हैं तो इनको लगता है सबसे ऐसे बात कर सकते हैं। तो इसमें तुम लोगों को इनसे सिंपथी दिखानी चाहिए, पिटी दिखानी चाहिए इनके लिए। You don't have to feel bad about them, okay? क्या करेगा बेचारा, घर में इसकी माँ इससे ऐसे बात करती है। चलो okay, <clears throat> so I am going to finish my lecture now. <clears throat> अपने स्टेट का नाम बर्बाद कर रहा है, अपना नाम तो चेंज करके आता। जिसको भी ऐसे बकवास करनी हो ना क्लास में, नाम चेंज करके आयो, तुम्हारा माँ बाप का नाम खराब होता है, तुम्हारा सरनेम का नाम खराब होता है, तुम्हारे स्टेट का नाम खराब होता है, जिस प्रकार के तुम कमेंट करते हो। चलो क्लास खत्म कर रही हूँ। आई होप तुम लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया है। कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो तो मुझे कमेंट्स में लिखना। और अब मैं क्विज़ लेने वाली हूँ, एनिमल किंगडम का पूरा क्विज़ अगली बार सबसे पहले क्विज़ ही होने वाला है। देखती हूँ तुम लोग क्या करके आओ, तो ढंग से रिवीजन करना है। और वीडियो लाइक कर देना, तुम लोगों को मुझे पता है बढ़िया तो लगी है, तुम लोगों ने पढ़ा तो है ही है, ठीक है, तो वीडियो लाइक कर दो। और <laughs> अगर सिलेबस मेरे साथ पढ़ना चाहते हो, क्रैश कोर्स अटेंड करना चाहते हो, तो this is the right time to attend, because अब क्रैश कोर्स में भी एक ही चैप्टर हुआ है। फिर जैसे जैसे तुम टाइम डिले करोगे ना बेटा, तो वो उसका रिकॉर्डिंग देखना पड़ेगा। रिकॉर्डिंग में मज़ा नहीं आता पढ़ाने पढ़ने में, मज़े आते हैं लाइव क्लास में पढ़ने में, क्योंकि मैं तुम्हें लाइव क्लास में टाइम देती हूँ ना एनसीईआरटी पढ़ने का, तो वहीं का वहीं चैप्टर तुम्हारा खत्म हो जाता है। सो अगर तुम पढ़ना चाहते हो तो ज्वाइन करो, और ज्वाइन करने के लिए कोड ज़रूर डाल देना। You would need this code. मेरे बैच में आने के लिए भी आपको ये कोड चाहिए होगा, सो कोड ज़रूर यूज़ कर देना। और दस परसेंट तुम लोगों को इसी कोड से ही ऑफ मिलेगा, प्लस मेरे नोट्स मिल जाएंगे। Thank you so much. अभी मैं छः बजे मिलती हूँ तुमको ह्यूमन फिजियोलॉजी के लिए। Bye, thank you so much.